सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज फिर हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। तो बच्चों, पिछली कक्षा में हमने ये ओ की मात्रा के कुछ शब्द पढ़े थे तो आज हम उसी से रिलेटेड एक पार्ट पढ़ेंगे जिसका नाम है खरगोश और उसके मित्र। ठीक है? तो आज हम ये इसके बारे में पढ़ेंगे, खरगोश और उसके मित्रों के बारे में। खरगोश कौन होता है बच्चों? रैबिट। ठीक है? चलो आओ शुरू करते हैं। आप अपनी उंगली को शब्दों पर रखो और मैम के बाद बोलो। सबसे पहले देखो क्या नाम है। ख र गो श खरगोश और और उ स के उसके मित्र मित्र। तो खरगोश और उसके मित्र, खरगोश यानी रैबिट और मित्र यानी फ्रेंड्स। तो हम खरगोश के बारे में और उसके फ्रेंड्स के बारे में पढ़ेंगे। जैसे आपके सबके फ्रेंड्स होते हैं, ऐसे ही खरगोश के भी फ्रेंड्स थे। चलो, सबसे पहले देखो, एक एक, सफ़ेद सफ़ेद खरगोश खरगोश था। एक सफ़ेद खरगोश था, यानी एक सफ़ेद रंग का खरगोश था, यानी व्हाइट कलर का रैबिट था। वह वह, बहुत बहुत तेज तेज चलता चलता था। वह बहुत तेज चलता था। जो ये वाइट कलर का खरगोश था, ये बहुत तेज चलता था। इसकी स्पीड बहुत अच्छी थी चलने में, ये बहुत तेज चलता था। ठीक है? तेज यानी जल्दी चलता था। जो धीरे धीरे चलता चलता उ न का उनका मज़ाक मज़ाक उड़ाता उड़ाता। जो धीरे चलता उनका मज़ाक उड़ाता। तो ये जो खरगोश था ये बहुत तेज चलता था और जब किसी को भी वो धीरे चलता हुआ देखता था उनका बहुत मज़ाक उड़ाता था, उन पे हंसता था कि मैं तो देखो इतनी तेज चलता हूँ और आप धीरे धीरे चलते हो। उनका क्या करता था वो? मज़ाक उड़ाता था, उन पर हंसता था। किन पर? जो धीरे चलते हैं। ठीक है? कछुआ कछुआ, चींटी, हाथी हाथी, सभी सभी, उस से उससे परेशान परेशान थे। कछुआ, चींटी, हाथी सभी उससे परेशान थे। कछुआ कौन होता है? टॉर्टोइज। ठीक है? चींटी, चींटी कौन होती है बच्चों? देखो ये जो इंसेक्ट होती है, क्या कहते हैं इसको? चींटी।
देखो ये कौन है? कछुआ, ये चींटी, हाथी। हाथी यानी एलिफेंट, ये हमारा हाथी है। वो सब लोग किससे परेशान थे? खरगोश से। क्योंकि खरगोश जो था ना, उन सबका मज़ाक उड़ाता था। और ये तीनों जो जानवर हैं, हाथी, चींटी और कछुआ, तीनों बहुत धीरे चलने वाले हैं। और इन सब का, इन तीनों का खरगोश बहुत मज़ाक उड़ाता था, इसलिए तीनों क्या थे, इससे खरगोश से परेशान थे। हा हा तो म, तुम कितना कितना धीरे धीरे चलते चलते हो। क्या बोलता था खरगोश? हा हा, उन पे हंसता था, तुम कितना धीरे चलते हो। तो अब इनका मज़ाक उड़ाता था, उन पे हंसता था, ठीक है, ऐसे बोलता था, तुम कितना धीरे चलते हो। चलो आगे देखते हैं। एक एक दिन दिन दोपहर दोपहर का समय समय था। एक दिन दोपहर का समय था। दोपहर मतलब आफ्टरनून। एक ऐसा दिन था जब आफ्टरनून हो रहा था, दिन हो रहा था, सूरज निकला हुआ था, धूप हो रही थी, ठीक है, उसका टाइम था। वह वह तेज तेज भाग भाग रहा रहा था। वह तेज भाग रहा था। कौन तेज भाग रहा था? कौन भागता है तेज? खरगोश। तो वो खरगोश जो था वो तेज भाग रहा था। अचानक अचानक वह है वह खाई खाई में गिर गिर गया गया। अचानक वह खाई में गिर गया। जो खरगोश था वह भाग रहा था और उसने ध्यान नहीं दिया, भागते भागते कहाँ गिर गया वो? खाई में गिर गया। देखो ये क्या है, खाई, इसमें गिर रहा है वो। उ से उसे चोट चोट भी आई आई। जब वो खाई में गिर गया, बेटा खाई क्या होती है? देखो खाई मतलब बीच रास्ते में गड्ढा था, उस गड्ढे के अंदर वो कहीं गिर गया। तो उसे क्या आ गई? चोट भी आई। चोट मतलब उसे लगी, जब वो गिरा तो उसे क्या हुआ? दर्द हुआ, उसे काफी जगह पे उसे चोट आ गई, ठीक है। क्या बोला वो? बचाओ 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 बचाओ, कोई कोई तो मेरी मेरी मदद मदद करो। क्या बोला खरगोश ने? बोला बचाओ बचाओ, कोई तो मेरी मदद करो। जब वो खाई में गिर रहा था तो उसको कौन किसी की हेल्प चाहिए थी, उसे चोट भी आ गई थी, तो बोल रहा था बचाओ बचाओ मेरी मदद करो। मदद मतलब हेल्प करो, बचाओ मतलब सेव करो मुझे। ये खरगोश तेज भाग रहा था और वह खाई में गिर गया और उसे बहुत सारी चोट आई और वो क्या अपनी हेल्प मांग रहा था, वो किसी से हेल्प के लिए बोल रहा था।
तभी तभी पास पास खड़े खड़े घोड़े घोड़े ने उसकी उसकी आवाज़ आवाज़ सुनी सुनी। तभी पास खड़े घोड़े ने उसकी आवाज़ सुनी। देखो ये कौन है? घोड़ा। अब ये यही खाई है। देखो ये बच्चों खाई है जहाँ पे खरगोश गिरा था, उसी के पास एक घोड़ा खड़ा था, हॉर्स। घोड़ा कौन होता है? हॉर्स। उसने किसकी आवाज़ सुनी? खरगोश की। क्या आवाज़ सुनी थी कि बचाओ बचाओ, मेरी मदद करो। तो ये सारी आवाज़ें किसने सुनी? घोड़े ने। वह वह सरपट सरपट भागा भागा, वह सरपट भागा। सरपट मतलब तेज़ी से। तो जो घोड़ा था वह जैसी उसने आवाज़ सुनी वह तेज़ी से सरपट भागने लगा। आगे देखो, सबने सबने मिल कर मिलकर उसे उसे बाहर बाहर निकाला। सबने मिलकर उसे बाहर निकाला। तो जो खाई में था वहाँ से इन सब लोगों ने मिलकर उसको बाहर निकाला। किस किसने मदद करी उसकी? बहुत सारे जानवरों ने, ठीक है? चींटी ने, घोड़े ने, हाथी ने, कछुए ने, सबने मिलकर क्या करा? खरगोश की मदद करी उसे बाहर निकालने में। समझ आया बच्चों? देखो, आप देख सकते हो, वो लोग खींच रहे हैं ना इसको, खरगोश को। आगे देखो, लोमड़ी लोमड़ी टोकरी टोकरी में दवा दवा ले आई। जो लोमड़ी थी, फॉक्स जो थी, देखो ये कौन है? लोमड़ी। अभी क्या टो, एक जो टोकरी है उसके अंदर दवाई लेके आई। किसके लिए लेके आई? खरगोश के लिए, क्योंकि उसको क्या हो गया था, बहुत सारी चोट लग गई थी। पेड़ पर बैठा बैठा तोता तोता उड़ कर उड़कर रुई रुई ले आया। पेड़ पर बैठा तोता उड़कर रुई ले आया। देखो जो तोता था ये पेड़ पर बैठा था और पेड़ पर से रुई तोड़कर लेके आया। किसके लिए लेके आया? खरगोश के लिए, क्योंकि खरगोश को चोट लगी थी और उसको रुई की ज़रूरत थी, दवाई लगाने के लिए रुई की ज़रूरत थी। खरगोश की मदद करी। हाथी हाथी कटोरी कटोरी में पानी पानी डाल डाल कर कर लाया। हाथी कटोरी में पानी डालकर लाया। अब देखो ये क्या है, कटोरी है। इस कटोरी में हाथी क्या लेके आया? पानी। अब ये पानी भी किसके लिए लाया? खरगोश के लिए। ठीक है बच्चों, अगला पेज निकालो।
चीटी चीटी और और कछुआ कछुआ उसका उसका हाल हाल पूछने पूछने आए आए। चीटी और कछुआ उसका हाल पूछने आए। देखो यहाँ पे खरगोश के चोट लगी हुई है, वो पेड़ के सहारे बैठा हुआ है। वहीं पर चींटी और कछुआ उससे पूछने आए हाल। हाल यानी उसकी तबीयत पूछना है कि वो कैसा है, ठीक है? अगर कोई बीमार हो जाता है, हम उससे हाल चाल पूछते हैं ना उसका कि वो कैसा है अब। तो ऐसे ही चींटी और कछुआ उससे पूछने गए कि अब वो उसके हाल कैसे हैं, ठीक है? अगला देखो, भालू भालू अपनी अपनी मोटर मोटर ले आया आया। भालू अपनी मोटर ले आया। देखो ये जो गाड़ी है, इसको क्या बोलते हैं? मोटर। तो जो भालू है, ये कौन है? भालू। भालू क्या ले आया? अपनी मोटर ले आया, यानी गाड़ी ले आया। भालू भालू ने खरगोश खरगोश को अपनी अपनी मोटर मोटर पर पर बैठाया बैठाया और घर घर छोड़ा। भालू ने खरगोश को अपनी मोटर पर बैठाया और घर छोड़ा। अब बच्चों देखो खरगोश को क्या है, चोट लगी हुई है तो भालू ने क्या करा, उसको अपनी गाड़ी में बिठाया, यानी मोटर पर बिठाया और उसको घर छोड़ के आया, क्योंकि वो खुद तो जा नहीं सकता था, उसके क्या हुआ था, चोट लगी थी। खर खरगोश अब अब सब का सबका मित्र मित्र बन गया। खरगोश अब सबका मित्र बन गया। अब खरगोश क्या है, सबका मित्र बन गया, यानी फ्रेंड बन गया। पहले तो वो सबको क्या करता था, मजाक उड़ाता था, उन्हें परेशान करता था, लेकिन जब सबने उसकी मदद करी ना, तो वो फिर उसके बाद सबका क्या बन गया, मित्र बन गया, फ्रेंड बन गया। तो बच्चों आपको क्या ये कहानी समझ आई? हाँ, अब आपको ये कहानी दोबारा से अच्छे से अपने घर पर पढ़नी है। तो बच्चों अब हम अभ्यास करेंगे, इस कहानी से रिलेटेड ही है ये। चलो प्रश्न नंबर एक, अपनी पेंसिल इरेजर निकालो और मैम के साथ साथ करना शुरू करो काम। ओ की मात्रा लगाकर चित्रों के नाम पूरे कीजिए। अब हमें क्या करना है, ओ की मात्रा लगानी है। सबसे पहले देखो किस चीज का चित्र है, हॉर्स। और हॉर्स को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, घोड़ा। तो यहाँ पे हमें ऐसे ओ की मात्रा लगानी है, ठीक है। अगला चित्र देखो कौन है ये, हाँ तोता। हमें ऐसे ओ की मात्रा बनानी है। अब ये देखो ढोलक। बच्चों ऐसे ही आपको ये सारे खुद से करने हैं, घोड़ा, तोता, ढोलक। आगे देखो समोसा, गोभी, टोकरी, ये आपको खुद से ओ की मात्रा अपने आप लगानी है, ठीक है।
अब प्रश्न नंबर दो देखो, सही के, चित्रों के सही नाम पर सही का निशान लगाओ। अब देखो यहाँ पे चित्र दिए हुए हैं, आपको बताना है किस चीज़ का चित्र है। ये बताओ किस चीज़ का चित्र है, मोटर या जोकर? हाँ मोटर। तो यहाँ पे आपको क्या लगाना है, सही का निशान। ये देखो ये किस चीज़ का चित्र है, लोमड़ी या खरगोश? बताओ ये कौन है बच्चों जल्दी से? हाँ लोमड़ी। कौन है ये? लोमड़ी। ठीक है, अब अगले पेज पे आओ, प्रश्न नंबर तीन देखो। एक जैसी आवाज़ वाले शब्द लिखिए। जिन ऐसे शब्द जिनकी एक जैसी आवाज़ होती है वो लिखने हैं हमें। भोर, अब भोर से मिलता जुलता क्या है? चोर। तो लिखो च ओ र, चोर। ठीक है, अगला देखो चोट, और चोट से एक जैसी आवाज़ वाला शब्द कौन सा है? चोट, नोट। न, न पर ओ की मात्रा, ट, क्या बना? नोट। अगला देखो चढ़ो, और चढ़ो के एक जैसा क्या होगा? पढ़ो, है ना? प ड़ ओ, पढ़ो। समझ आए बच्चों? ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में कौन से दो खरगोश एक जैसे हैं? बताओ, सिर्फ़ ऐसे दो खरगोश हैं जो सेम है, एक जैसे हैं। कौन से हैं? हाँ, एक ये है और एक ये है। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर पांच। सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। अब हमें यहाँ पे कुछ शब्द दे रखे हैं, इनमें से हमें चूज करके इन वाक्यों में भरना है। सबसे पहले देखो, डैश बहुत तेज चलता था। कौन बहुत तेज चलता था? बताओ जल्दी जल्दी, सबको पता है कौन बहुत तेज चलता था? खरगोश। शाबाश, लिखो ख र गो श, खरगोश। कौन तेज चलता था? खरगोश। उसे बहुत डैश आई। उसे क्या क्या आई थी? बहुत सारी चोट। जब वो गिर गया था खाई में तो खरगोश को क्या आई थी? चोट। लिखो च ओ ट, चोट। अगला देखो, डैश टोकरी में दवा लाई। बताओ बच्चों, दवाई कौन लेके आई थी टोकरी में? दवा यानी मेडिसिन। तो मेडिसिन कौन लाया था? लोमड़ी। लिखो ल ओ म ड़ ई, लोमड़ी। डैश रुई ले आया। रुई कौन लेके आया था? कॉटन। उड़कर, पेड़ पर से उड़कर कौन लेके आया था? तोता। त ओ त आ, तोता।
भालू ने डैश पर बिठाया। तो भालू ने किस पर बिठाया था? खरगोश को किस पर बिठा के घर छोड़ के आया था वो? मोटर पर। म, ओ, ट, र, मोटर। तो बच्चों, आपको ये सारा कार्य आपको सुंदर सुंदर अपनी बुक में करना है, ठीक है? बच्चों, अब आप अपनी हिंदी की कॉपी निकालो, आज की डेट लिखो, पाठ चौदह शब्द अर्थ। तो हमने अभी पाठ चौदह पढ़ा जिसमें खरगोश और उसके मित्र के बारे में कहानी थी। अब हम उसी से रिलेटेड उसी पाठ में से शब्दार्थ करेंगे, ठीक है? शब्दार्थ का मतलब क्या होता है बच्चों? डिफ़िकल्ट वर्ड्स। तो मतलब ऐसे शब्द जो हमें पाठ में थोड़े मुश्किल लगे थे, उन शब्दों को लिखेंगे हम और उसके अर्थ लिखेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले आप आज की हेडिंग डालो, पाठ चौदह, दो लाइन छोड़ के लिखो शब्द अर्थ। उसके बाद दो लाइन छोड़ो, सबसे पहला शब्द लिखो खाई। ख, आ, ई, क्या बना? खाई, ठीक है? हमने पढ़ा था बच्चों खाई, जो खरगोश था वो क्या हो गया था? खाई में गिर गया था। तो बच्चों खाई होती क्या है? खाई जो होती है वो एक गड्ढा होता है, बहुत गहरा गड्ढा, मतलब बहुत डीप अंदर तक जाके गड्ढा हो, ठीक है? लिखो ब, ह ह पर छोटे उ की मात्रा, त, बहुत, ग, ह, र, आ, गहरा गड्ढा, ग, ड ड के नीचे हलंत, ढ, आ, गड्ढा, बहुत गहरा गड्ढा, ठीक है? यानी कि बहुत डीपली अंदर तक जाके खुदा हो, गड्ढा हो, ठीक है? वो क्या हो जाती है? हमारी खाई हो जाती है, और खाई में हमारा खरगोश गिर गया था, है ना? अब बच्चों अगला शब्द लिखते हैं, दो लाइन छोड़ो, लिखो सरपट। स, र, प, ट, सरपट। सरपट का मतलब क्या होता है? जो आपकी कहानी हमने जो पढ़ी थी उसमें घोड़ा जो था वो सरपट भागा, है ना? जब उसने देखा कि आवाजें आ रही हैं, खरगोश गड्ढे में गिर गया था, तब वो जो घोड़ा था वो क्या करा उसने? सरपट भागा। सरपट का मतलब क्या है? जल्दी से भागा, तेजी से, ठीक है? तो कैसे भागा था वो? सरपट, यानी तेजी से। लिखो त, ए की मात्रा, ज ज पर बड़ी की मात्रा, ज, तेज़ी से। तो कैसे भागा था? तेज़ी से, यानी सरपट। ठीक है बच्चों, आपने लिख लिया? तो बस हमें आज यही दो शब्द अर्थ लिखने हैं। सबसे पहला है खाई। खाई का मतलब होता है बहुत गहरा गड्ढा। उसके बाद दूसरा है सरपट, और सरपट का मतलब है तेज़ी से। तो आपको ये सुंदर सुंदर कार्य है अपनी कॉपी में करना है। ठीक है बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। बाय बाय, धन्यवाद।